हलो वल्कम गाईज, आज हम कार्डबोड का इस तरीके का रोबोट बनाने वाला है क्लीनिंग रोबोट जो की क्लीन करता है गाईज तो चलिए पटाबट देखते हैं बनता है इसे इसे बनाने के लिए हम एक कार्डबोड ले लेंगे तो यहाँ पर मैंने तूथ पेस्ट का डबा ले लिया है आप चाहे तो यहाँ पर कोई सावी डबा ले सकते हो यह साइज का होना चाहिए गाईज इस तरीके का तो देखिए मैंने जो इसका उपर अला पार्ट था वो काट दिया है और साइट साइट से भी हम यहाँ पर कट लगा लेंगे कुछ इतना बड़ा आ काटेंगे जो कि हमारा जमीन में नीचे टच रहेगा इसे हम थोड़ा सा ऐसे उठा देंगे और यह देखिए जमीन में आपका टच होना चाहिए तो यहाँ पर मैंने कार का वील ले लिया है जो कि ट्वाई कार होता है और यहाँ पर मैंने एक लकड़ी का टुकड़ा ले आप त est sy किनव रोटेट करना चाहिए नज्यादा निकला गुहाँ रहना चाहिए हलिका से ऋ आ dependent ले चले गाजार टांती ए मैंने दोनों तरफ रखकर वील को और मार्क कर लेता हूं तो इस तरीके साँ मार कर लेंगे कोई भी सार्प अब्जेक्ट से और फिर इस होल को बढ़ा कर लेना है ताकि हम वील को अटेच कर सके और जो हमारा वील है वो फ्रीली मूव कर सके अब हम देखें वील को ऐसे लगाएंगे तो जो नीचे वाला सत्ह है वो टच करना चाहिए जमीन को तभी यह वाला सत्ह तभी जो हमारा गंदगी है वो इसमें इसके अंदर इकटा होगा अब हम दो छोटे-छोटे पेपर का टुकड़ा लेने वाले हैं गाईज और बीच में हम फैविकोल लगाकर यह जो इसका डंटी है लकडी वाला इसके इसमें यहाँ पे लग तुछ को प्रहब करना चाहिए और जमीन में प्रोपर टच करना चाहिए यह पेपर और ना जादा बढ़ा होना चाहिए ना जादा छोटा होना जाएगा और इस तरीके से हम साइड साइड से यहाँ पर कैची से काट लेंगे और यह एक ब्रस टाइप का हो जाएगा जो कि हमारा जो भी कचड़ा रहेगा उसको अपने अंदर समेट लेगा जब यह रोटेट करेगा तो इसे हम फैला देते हैं और यह टोटल देखे चार भाग में डिवाइड हो चुका है तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा कचड़ा फेलाया है जो कि पेपर का टुकड़ा है तो इसे हम देखिए समेट कर देखते हैं इसे सिंपल ऐसे करके चलाना है आपको वील रोटेट करेगा और यह अपने अंदर सार और बहुत सारे पेपर इकटा होगा है जितने मेने फैल आते सभी ने मतलब सभी को इसने अच्छे से कलेक्ट कर लिया है अब चलिए थोड़ा सा रियत है यहाँ पर गिरा हुआ इसको कलेक्ट करके देखते हैं तो यह दिखे गाज इसे भी यह कलेक्ट कर रहा है और साधी एक लिए वीडियो को लाइक जरू कर देजाए चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेजाए मिलता है अगले वडियो में तब तक लिए बाइबाए थैंक्स पर वाचिंग सी यू सून